दोस्तों, सरकार दो और सरकारी बैंकों का प्राइवेटाइजेशन यानी कि निजीकरण करने जा रही है। कौन कौन से बैंक हैं और उन बैंक को सरकार सरकारी बैंक से प्राइवेट बैंक बनाने जा रही है और उसके बाद ग्राहकों पर क्या असर पड़ेगा, आइए नजर डालते हैं इस वक्त की बड़ी खबर पर थोड़ा विस्तार से। दरअसल जब से यह खबर आई कि सरकार दो सरकारी बैंकों को प्राइवेट करने की तैयारी में कर रही है, तब से उन बैंकों के शेयर में भी बीस प्रतिशत तक की बढ़ोतरी देखी गई और मार्केट में एक उछाल सा आ गया, क्योंकि इन दो सरकारी बैंकों के निजीकरण के लिए संसद में बिल भी पेश हो चुका है और पेंशन कानून में भी संशोधन करने की सरकार तैयारी कर रही है। कहने का मतलब खबर आ रही दोस्तों कि उनतीस नवंबर से जो हमारे संसद का शीतकालीन सत्र शुरू होने जा रहा ना, उसमें सरकार इन दो बैंकों को प्राइवेट करने के लिए संशोधन विधेयक भी पेश कर सकती है। ऐसी मीडिया रिपोर्ट्स आ रही है और सरकार ने इसकी पूरी तैयारी भी कर ली है। अब वे दो बैंक कौन कौन से जिनको सरकार गवर्नमेंट बैंक से प्राइवेट बैंक करने जा रही है, तो उन बैंकों में पहला बैंक तो है Central Bank of India और दूसरा बैंक है Indian Overseas Bank. Media reports के मुताबिक सरकार इन दो बैंकों का प्राइवेटाइजेशन कर सकती है। दरअसल दोस्तों, सितंबर में भारतीय रिजर्व बैंक यानी कि आरबीआई ने बैंक पर प्रॉम्प्ट करेक्टिव एक्शन पीसीए के प्रतिबंध को हटा दिया था और अब सरकार संसद के शीतकालीन सत्र में बैंकिंग कानून में बदलाव भी कर सकती है। तो इसीलिए सरकार जो वो Central Bank of India और Indian Overseas Bank इनका निजीकरण कर सकती है। एक मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक सरकार Winter Session में बैंकिंग एक्ट में चेंज करके यह फैसला ले सकती है और निजीकरण की खबर से ही एक दो दिन से दोनों बैंकों के शेयर में बीस प्रतिशत तक का उछाल भी देखा गया। आपकी जानकारी के लिए बता दूं, केंद्र सरकार ने दो अलग अलग चरण में सरकारी बैंकों की हालत में सुधार के लिए बैंक कंसोलिडेशन की प्रक्रिया अपनाई थी और दो हज़ार उन्नीस में दस सरकारी बैंकों का सरकार ने मर्जर भी किया था, जिसमें पंजाब नेशनल बैंक में ओरिएंटल बैंक ऑफ कॉमर्स को मिलाया और यूनाइटेड बैंक ऑफ इंडिया का भी मर्जर किया। इलाहाबाद बैंक का मर्जर इंडियन बैंक में किया था, सिंडिकेट बैंक का मर्जर केनरा बैंक में किया गया, यूनियन बैंक ऑफ इंडिया का मर्जर आंध्रा बैंक में और कॉर्पोरेशन बैंक का मर्जर किया गया था। तो कहने का मतलब यही है कि सरकार इस तरह के बैंकिंग सेक्टर को लेकर एक बड़ा फैसला ले सकती है। जब भी इस पर और कोई गवर्नमेंट की तरफ से ऑफिशियल अपडेट आएगा तो मैं आपको इसी चैनल dls news के ऊपर बता दूंगा। इसके लिए आप हमसे जुड़े रहेगा। हमारे चैनल को नीचे लाल बटन दबाकर सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन भी जरूर दबा देना, ताकि आपको रोजाना के ताजा अपडेट्स और काम की खबरें तुरंत आपके मोबाइल पर मिलती रहेगी। वीडियो को लाइक और शेयर भी जरूर करना। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।